नमस्कार दोस्तों, वेलकम डू जागरुन हाई टेक बाटो एक्स्पो से और एक वीडियो में आपका स्वाधत है और ये थोड़े हमारे कमर्शिल दोस्तों के लिए इंपोर्टेंट है क्योंकि जो स्कूटर मेरे साथ खड़ी है ये बीटुबी प्लेयर्स के लिए बहुत कारगर साबित होने वाली है क्योंकि अच्याकासा पेलोड इसमें मिलना चाहिए तो क्या कुछ मुझे पता है बाट इस कॉंसेट मैं आपको बताने वाला हूँ वाइस इंपोर्टन क्योंकि एंपेर से आ रहा है मतलब जो इसकी पेरेंट कंपनी है ग्रीव्स, कॉटन, बड़ी प्लेयर है कमर्शल स्पेस में उनकी एंपेर एलेक्ट्रिक सब्सेडियरी है उनके तरफ से स्कूटर आ रही है जिसका नाम है NXU B2B players मतलब Zomato, Krofers, Swiggy, Delivery वाले partners जरूर देखें वीडियो को आपके लिए हो सकती है यह कारगर B2B business में हो सकती है आपके लिए फायदे का सौधा डिजाइन के साथ शुरू करते हैं फिर बताएंगे यूटिलिटी वाइस देखें डिजाइन में आप देख सकते हैं बड़े वील्स दिये गाए हैं यह मुझे साइज में लगबग 12 इंच के वील्स लग रहे हैं डूल परपस टायर्स दिये गाए है नॉबी पैटर्न दे जो सीट है मार्केट में जिस टाइप ही स्कूटर अवेलेबल है उनसे बेटर लग रही है हाला कि यह प्रोटो टाइप है भी काफी स्टिफ लग रही है बट अच्छी होनी चीह है आशा गरते हैं यह साल के अन तक आ जाएगी सामने एक डिजिल इंस्रुमेंटेशन दिया 200 किलो का पेलोड कंपनी टार्गेट कर रही है और यहां पर जो रेंज है कंपनी कह रही है लगभग 80 से 100 और सिंगल फुल चार्ज होना चाहिए यह ख़बरे अलड़ी आर आउट एनेक्स यह कॉंसेप्ट है यह यह मार्केट में आना चाहिए बाइद एंड आफ दो हजार 23 बहुत बड़ी कंपनी है स्पेशली ग्रीफ कॉटन एंपर एलेक्ट्रिक उनका जो आर में यह एंपर के नाम से बहुत सारी स्कूटर्स बेचती है नाव इस गटिंट इन्टू बिजनेस और उनकी प्लेयर एनेक्स यू का आस लगाएगी बाई दा एंड ओफ ट्वेंट 23 आपको कैसी लग रही है स्कूटर let me know in the comments box below क्या आप चूस करेंगे अपने B2B बिजनस के लिए छोटे शहरो में जहां circle of radius is around 5-10 km क्या आई है आपके लिए कारगर साबित होगी बताइए हमें comment section में और कितना price आप expect कर रहे हैं for this वो भी आप जरूर हमें इचे पता सकते कर दो दो क्या हैं